नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं live law. मोदी कैबिनेट में एक बड़ा फेरबदल हुआ है। सरकार ने कानून मंत्री kiren rijiju का विभाग बदल दिया है। रिजिजू की जगह arjun ram meghwal को केंद्रीय कानून मंत्री बनाया गया है। Rashtrapati Bhavan की ओर से जारी नोटिफिकेशन में बताया गया कि मेघवाल को उनके मौजूदा विभागों के अलावा कानून और न्याय मंत्रालय में राज्य मंत्री के रूप में स्वतंत्र प्रभार सौंपा गया है। अभी मेघवाल संसदीय कार्य और संस्कृत राज्य मंत्री हैं। kiren rijiju को अर्थ साइंस मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आपको बता दें, रिजिजू को रविशंकर प्रसाद के स्थान पर जुलाई 2021 में लॉ मिनिस्टर बनाया गया था। रिजिजू collegium सिस्टम पर टिप्पणियों को लेकर सुर्खियों में रहे हैं। उन्होंने कहा था कि देश में कोई किसी को चेतावनी नहीं दे सकता है। रिजिजू ने दिल्ली हाई कोर्ट के एक पूर्व जज का बयान वाला वीडियो भी शेयर किया था। जज आर एस सोढ़ी ने एक यूट्यूब चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा था, supreme court ने संविधान को हाईजेक कर लिया है। रिजिजू ने रिटायर्ड जजों पर भी बयान दिया था। कहा था कुछ रिटायर्ड जज एंटी इंडिया ग्रुप का हिस्सा बन गए हैं। मार्च में 90 से ज्यादा रिटायर अफसरों ने kiren rijiju के बयानों का विरोध किया। एक ओपन लेटर लिखा था। लेटर में लिखा था कि कानून मंत्री ने कई मौके पर collegium सिस्टम और न्यायिक स्वतंत्रता पर ऐसे बयान दिए हैं जो supreme court पर हमला लगते हैं। आइए arjun ram meghwal के बारे में भी जान लेते हैं। arjun ram meghwal rajasthan से आते हैं। उनका जन्म 7 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। वो प्रशासनिक अधिकारी भी रह चुके हैं। 1977 में कानून में ग्रेजुएशन की, इसके बाद आर्ट्स में पोस्ट ग्रेजुएशन किया। राजनीति में शामिल होने के लिए उन्होंने प्रशासनिक सेवा से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना यानी वीआरएस लिया था। इसके बाद लोकसभा चुनाव 2009 में बीकानेर लोकसभा सीट से पहली बार वे बीजेपी की टिकट पर सांसद चुने गए। इसके बाद लोकसभा चुनाव 2014 में उन्हें 16वीं लोकसभा के लिए बीकानेर सीट से फिर जीत मिली। अपने दूसरे कार्यकाल के दौरान वे लोकसभा में बीजेपी के मुख्य सचेतक रहे। मेघवाल को साल 2016 में वित्त राज्य मंत्री बनाया गया था, जिसके बाद जल संसाधन राज्य मंत्री के रूप में भी उनका कार्यकाल रहा। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में बीकानेर से लगातार तीसरी बार सांसद निर्वाचित हुए। kiren rijiju का कार्यकाल विवादों से भरा था। लोगों को नए कानून मंत्री से बहुत उम्मीदें हैं। कानून में जो भी रिफॉर्म किए जाएं वे न्याय संगत हों, समाज के हित में हो। Live law की तरफ से नए कानून मंत्री को शुभकामनाएं। इसी तरह की कानून से जुड़ी खबरें देखने के लिए live law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानूनी खबरें पढ़ने के लिए आप live law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।